नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Abhishek और स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का editorial with Abhishek YouTube channel में। दोस्तों, आज का editorial exam point of view से तो उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन अगर आपको पॉलिटिक्स में, राजनीति में हल्की फुल्की भी रुचि है तो ये editorial आपकी पॉलिटिकल नॉलेज को, आपकी राजनीति की समझ को और ज़्यादा इम्प्रूव कर देगा। देखिए दोस्तों, आज का editorial रिलेटेड है राजधानी दिल्ली के सीएम, राजधानी दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी और लेफ्टिनेंट गवर्नर उपराज्यपाल वीके सक्सेना के बीच में चल रही कॉन्फ्लिक्ट से। तो दोस्तों, इस कॉन्फ्लिक्ट से दिल्ली की जो गवर्नेंस है, दिल्ली की जो शासन है, इसमें क्या इम्पैक्ट पड़ रहा है, इन्हीं सब चीज़ों को आइए डिटेल में डिस्कस करते हैं इस editorial से। तो दोस्तों, आज के editorial की टॉपिक है कैपिटल stalemate. अब दोस्तों, stalemate क्या होता है इसको समझते हैं। देखिए, stalemate एक ऐसी सिचुएशन होती है जब कोई प्रोग्रेस नहीं दिख रही होती है, ठीक है। जैसे मान लीजिए दो पार्टियाँ हैं, ए और बी, इन दोनों के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, एक चीज़ को लेकर बहस चल रही है, ठीक है। तो एक केस ये होगा कि दोनों पार्टी की जो कॉन्फ्लिक्ट चल रही है उसमें से किसी एक पार्टी की जीत हो जाती है, कोई एक पार्टी जो होती है इस कॉन्फ्लिक्ट में, इस बहस में जीत जाती है। और दूसरा केस ये होगा कि ये जो कॉन्फ्लिक्ट, ये जो बहस है, इतनी बुरी तरीके से आपस में उलझ गई है कि कोई भी प्रोग्रेस देखने को नहीं मिल रहा है इस कॉन्फ्लिक्ट में, कोई भी पार्टी जीतते हुए नहीं दिख रही है। तो दोस्तों, यही एग्जैक्ट सिचुएशन है दिल्ली में, यही एग्जैक्ट सिचुएशन है दिल्ली में सीएम केजरीवाल जी और लेफ्टिनेंट गवर्नर वीके सक्सेना जी के बीच में, ठीक है। तो कैपिटल मतलब कि दिल्ली में जो चल रहा है stalemate, जो एक तरीके से बिल्कुल डॉर्मेंट स्टेट पहुँच गया है, कोई भी प्रोग्रेस देखने को नहीं मिल रही है, कोई भी पार्टी जीतती हुई नज़र नहीं आ रही है, ठीक है। तो अंदर क्या लिखा है, governance is the casualty in the conflict between CM and LG in Delhi. देखिए दोस्तों, यहाँ पे ऑथर जो है वो ये बोल रहा है कि सीएम मतलब चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी और लेफ्टिनेंट गवर्नर, लेफ्टिनेंट गवर्नर उपराज्यपाल वीके सक्सेना के बीच में जो भी कॉन्फ्लिक्ट चल रही है, जो भी तकरार चल रही है, उससे वहाँ की गवर्नेंस जो है उसमें डायरेक्ट इम्पैक्ट पड़ रहा है, उसके, उससे वहाँ की शासन जो है वो एक तरीके से इफेक्ट हो रही है, ठीक है। आगे क्या लिखा है, the victory of the Aam Aadmi Party in the recent municipal corporation of Delhi MCD elections. अभी दोस्तों आपको पता होगा कि दिल्ली में एमसीडी इलेक्शंस हुए थे, मतलब नगर पालिका के चुनाव हुए थे, और वहाँ पे नगर पालिका के चुनाव में आम आदमी पार्टी जो थी वो जीत गई थी। उसने लगातार पंद्रह बीस सालों से राज कर रही बीजेपी को हरा दिया था, भारी अंतर से हराया था, और आम आदमी पार्टी जो थी वो जीत गई थी, ठीक है। Added a fresh backdrop to the unceasing face off between the Lieutenant Governor of the National Capital Territory and the elected Governor. अब दोस्तों इस इंसिडेंट से, इस जीत से क्या हुआ था, एक नई पृष्ठभूमि ऐड हो गई थी, एक नया चैप्टर ऐड हो गया था। किस चीज़ में, जो एक निरंतर लड़ाई चल रही थी, निरंतर या फिर ना खत्म होने वाली जो फेस ऑफ चल रही थी, तकरार चल रही थी दिल्ली के नेशनल कैपिटल दिल्ली के elected governor, elected government CM Arvind Kejriwal ji के बीच में और lieutenant governor V K Saxena ji के बीच में। मतलब कि अभी हाल ही में एमसीडी इलेक्शंस में जो आम आदमी पार्टी की जीत हुई है, इससे एक नई पृष्ठभूमि ऐड हो गई है, इससे एक नया चैप्टर ऐड हो गया है जो लगातार ना खत्म होने वाली लड़ाई चल रही थी लेफ्टिनेंट गवर्नर सक्सेना जी के बीच में और अपने सीएम केजरीवाल जी के बीच में, ठीक है। आगे क्या लिखा है, several governors who are all too eager to further the Bharatiya Janata Party politics confront elected chief minister from opposition parties. अब देखिए दोस्तों होता क्या है, होता ये है कि हमारे देश में एक सेंट्रल गवर्नमेंट होती है जो कि इस समय बीजेपी की है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों हमारे देश में कुल 28 स्टेट्स हैं और इसके साथ साथ हमारे देश में कुछ आठ आठ यूनियन टेरिटरीज़ हैं। तो स्टेट्स में क्या होता है, एक गवर्नमेंट, एक चीफ मिनिस्टर को इलेक्ट किया जाता है। वो चीफ मिनिस्टर जो है वो या तो बीजेपी का भी हो सकता है या फिर किसी भी पार्टी का हो सकता है जिसको कि इलेक्शन में जीत मिलती है। और इसी के साथ साथ स्टेट में होता है एक गवर्नर। अब गवर्नर जो होता है वो सेंट्रल पार्टी से होता है, मतलब ये बीजेपी का होता है। वहीं पर दूसरी तरफ यूनियन टेरिटरी में क्या होता है, यहाँ पे एक इलेक्टेड गवर्नमेंट होती है, मतलब एक चीफ मिनिस्टर होता है, जैसे कि दिल्ली के इसमें एक इलेक्टेड गवर्नमेंट आम आदमी पार्टी के अरविंद केजरीवाल जी हैं। और इसी के साथ साथ यूनियन टेरिटरी में एक लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है, एक एलजी होता है, ठीक है, जो कि इस समय वी के सक्सेना जी हैं। तो जो चीफ मिनिस्टर होता है वो तो किसी भी पार्टी का हो सकता है, लेकिन जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होता है वो बिलोंग करता है सेंट्रल पार्टी से। तो दोस्तों इन दोनों की पार्टी में डिफरेंस होता है, मतलब दोनों ही अलग अलग पार्टीज होते हैं, इस वजह से अक्सर ही दोनों के बीच में कोई ना कोई तकरार देखने को मिलती है, ठीक है। तो I hope ये आप इस सिस्टम को समझ गए होंगे। तो देखिए यहाँ क्या लिखा है, ठीक है, यहाँ लिखा है but Delhi's case is unique, हम पढ़ रहे थे यहाँ से, ठीक है। Several governors who are all too eager to further the Bharatiya Janata Party politics. अब देखिए होता क्या है कि जो गवर्नर होते हैं या फिर जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं स्टेट्स में और यूनियन टेरिटरीज में, ये बीजेपी की ही राजनीति को, मतलब बीजेपी की ही पॉलिटिक्स को और ज़्यादा फैलाने की कोशिश करते हैं, ठीक है, अपने राज्य में बीजेपी की पॉलिटिक्स को इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करते हैं। लेकिन दिल्ली के और इसके कारण दोस्तों अक्सर ही सीएम और गवर्नर और सीएम और लेफ्टिनेंट गवर्नर के बीच में अक्सर ही टकरार देखने को मिलती है, अगर दोनों ही अलग अलग पार्टी से बिलोंग करते हैं। But Delhi case is unique, लेकिन दोस्तों दिल्ली का केस हल्का यूनिक है, हल्का मतलब इसमें नया चीज़ है। Given the vast executive power at the command of the lieutenant governor, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर के पास कुछ ज़्यादा ही पावर है, क्योंकि दिल्ली एक तरीके से तो हमारा हमारा कैपिटल भी है और प्लस यूनियन टेरिटरी भी है, तो यहाँ पर लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है कुछ ज़्यादा ही पावर को एक्सरसाइज करते हैं। आगे क्या लिखा है, the most recent flash point between chief minister Arvind Kejriwal and lieutenant governor Vinai Kumar Saxena. अभी जो दोस्तों ताज़ा विवाद देखने को मिला है लेफ्टिनेंट गवर्नर विनय कुमार सक्सेना जी के बीच में और दिल्ली के चीफ मिनिस्टर अरविंद केजरीवाल जी के बीच में, वो किस चीज़ को लेके है, वो आया है ahead of the January six election of the mayor and deputy mayor of the MCD. अभी दोस्तों हाल ही में जनवरी सिक्स दो हज़ार तेईस को मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव होना था, जो कि दोस्तों टल गया था, क्योंकि दोस्तों आम आदमी पार्टी के और बीजेपी के जो पार्षद थे वो आपस में लड़ने लगे थे, ठीक है, तो इस वजह से उस सेशन को स्थगित कर दिया गया था, ठीक है। तो उसके बाद जो ताज़ा विवाद है वो उठा है, वो क्या उठा है, when mister Saxena appointed ten alderman and a BJP councillor to preside over the polls.
काउंसलर कौन होते हैं? काउंसलर होते हैं पार्षद लोग, ठीक है। जैसे दिल्ली में टोटल 250 सीट्स थी, तो यहाँ 250 सीट्स में से 250 काउंसलर्स इलेक्ट हुए थे, 250 पार्षद लोगों को इलेक्ट किया गया था, ठीक है। तो दोस्तों जो ताज़ा मुद्दा है वो ये है कि वहाँ का जो चीफ, वहाँ का जो एक तरीके से गवर्नर है विनय कुमार सक्सेना जी, उन्होंने 10 ऑल्डरमैन को नियुक्त किया है। ऑल्डरमैन क्या होते हैं दोस्तों? जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स नहीं होते, मतलब मेयर और डिप्टी मेयर का चुनाव होना है, ठीक है। तो इन इलेक्शंस के लिए कुछ प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स को नियुक्त किया जाता है, ठीक है, ऑन द बेसिस ऑफ उनकी नॉलेज कितनी अच्छी है नगर पालिका को लेके और उनकी वरिष्ठता कितनी है, मतलब जितने ज़्यादा सीनियर होंगे उनको प्रेफरेंस दी जाएगी, जितना ज़्यादा उनके पास नॉलेज होगी उनको प्रेफरेंस दी जाएगी। मतलब दस लोगों को नियुक्त करना पड़ता है जो कि इस पूरे चुनाव की देख रेख करते हैं। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर ने क्या किया, लेफ्टिनेंट गवर्नर पूरे दस लोगों को बीजेपी से सिलेक्ट कर लिया, ठीक है। तो यही जो था वो मुद्दा, यही जो था वो विवाद का मुद्दा बना था, ठीक है। And a BJP councillor to preside over the post, मतलब कि लेफ्टिनेंट गवर्नर ने दसों लोगों को बीजेपी सिलेक्ट कर लिया। The Aam Aadmi Party alleged that Mister Saxena has bypassed the tradition of appointing the senior most councillor as the presiding officer. तो आम आदमी पार्टी जो है वो बीजेपी आरोप क्या लगा रही थी, वो आरोप लगा रही थी कि जो एक ट्रेडिशन हुआ करता था, जो एक प्रथा हुआ करती थी कि सीनियर मोस्ट काउंसलर, मतलब जो सबसे एक तरीके से सीनियर मोस्ट पार्षद हो है उसको इलेक्ट किया जाना रहता है, या फिर जिसके पास सबसे ज़्यादा नॉलेज होती है उसको इलेक्ट किया जाता है प्रिसाइडिंग ऑफिसर के रूप में, ठीक है। तो लेफ्टिनेंट गवर्नर ने इस प्रथा को नज़रअंदाज कर दिया है और उन्होंने अपने मर्जी से दस लोगों को बीजेपी से चुन लिया है। It has alleged that the alderman appointed by Mr. Saxena were given voting rights in violation of the MCD Act. और दोस्तों इसी के साथ साथ एक और आरोप लगाया है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर ने इन सभी प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स को वोटिंग राइट दे दिया, मतलब कि मत का अधिकार दे दिया। और ऐसा एमसीडी एक्ट में नहीं होता, मतलब एमसीडी एक्ट के अकॉर्डिंग जो प्रिसाइडिंग ऑफिसर्स होते हैं या फिर जो ऑल्डरमैन्स होते हैं दस ग्यारह जितने भी होते हैं, उनको वोटिंग राइट्स नहीं मिलती है, ठीक है। A question that remains unclarified. और दोस्तों ये एक ऐसा मुद्दा है जो कि अभी भी इसका हल नहीं निकला है, अभी भी ये विवादित मुद्दा है, ठीक है। The party has pointed out that lieutenant governor is ignoring the council of ministers and issuing orders to the bureaucracy directly on all matters. अब दोस्तों Aam Aadmi Party lieutenant governor Saxena ji के ऊपर ये आरोप लगा रही है कि जितने भी मंत्री परिषद है, जितने भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स हैं, इनको नज़रअंदाज करके जितने भी ऑर्डर्स हैं वो बिना डिस्कस किए हुए अपने एकाधिकार से लॉन्च कर देते हैं, मतलब बिना किसी से डिस्कस किए हुए, बिना किसी से पूछे कोई भी ऑर्डर निकाल देते हैं lieutenant governor, regardless of the division of power established by the Supreme Court between the two entities. क्योंकि दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ने सीएम और लेफ्टिनेंट गवर्नर दोनों के बीच में ही कुछ पावर को डिवाइड किया है कि इतनी पावर सीएम के अंदर आती है और इतनी पावर लेफ्टिनेंट गवर्नर के अंदर आती है। तो आम आदमी पार्टी आरोप लगा रही है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है इन सभी चीज़ों को नज़रअंदाज करके अपने मन मर्जी से किसी भी ऑर्डर को पास करवा देते हैं, ठीक है।
आगे क्या लिखा है, Technically, the Lieutenant Governor has executive control over only three reserved subjects. दोस्तों टेक्निकली या फिर लीगली देखा जाए कानूनी तौर पे जो लेफ्टिनेंट गवर्नर होते हैं, जो वी के सक्सेना जी हैं, उनके पास केवल तीन सब्जेक्ट्स को लेके पावर होनी चाहिए। पहला है पुलिस, मतलब दिल्ली की पुलिस जो है वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के कंट्रोल में आएगी। दूसरा है पब्लिक ऑर्डर, जो भी पब्लिक ऑर्डर होगा वो लेफ्टिनेंट गवर्नर के कंट्रोल में आएगी। और तीसरा जो है लैंड, मतलब इन तीनों मुद्दे पे लेफ्टिनेंट गवर्नर का कंट्रोल होता है। All other subjects lie within the elected governor. अब बाकी जितने भी क्षेत्र होते हैं, बाकी जितने भी विषय होते हैं, वो सीएम, सीएम मतलब चीफ मिनिस्टर के अंतर्गत आते हैं। But by virtue of being in control of the bureaucracy and exercising the power to transfer, suspend or take any action against any employee of the Delhi government. लेकिन दोस्तों क्योंकि राज्यपाल, जो उपराज्यपाल जी हैं वी के सक्सेना, क्योंकि ये ब्यूरोक्रेसी का कंट्रोल इनके पास है, मतलब एडमिनिस्ट्रेटिव पावर का कंट्रोल इनके पास है, तो दोस्तों ये कुछ ज़्यादा ही पावर एग्जीक्यूट कर रहे हैं, मतलब कुछ ज़्यादा ही पावर इनके पक्ष में आ गई है। जैसे कि दिल्ली गवर्नमेंट का कोई भी कर्मचारी, कोई भी एम्प्लॉय को ये, अ, ट्रांसफ़र करने की पावर रखते हैं कि कहीं भी दूसरी जगह ट्रांसफ़र कर सकते हैं, कहीं भी कभी भी निलंबित कर सकते हैं, सस्पेंड कर सकते हैं, या फिर कोई भी कार्रवाई इनके खिलाफ चालू कर सकते हैं, मतलब कुछ ज़्यादा ही पावर इनके पास आ गई है, ठीक है। The lieutenant governor's authority extend beyond दोस्त, मतलब जितनी पावर इनके पास होनी चाहिए उनसे ज़्यादा इनकी अथॉरिटी जो है वो एक्सटेंड कर रही है। As it earlier interventions have not settled the dispute between the lieutenant governor and the elected government, the Supreme Court is currently examining the question afresh. अब दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ऐसा नहीं है कि इसने कभी भी इन दोनों के बीच में दखल अंदाजी नहीं की, इसने बहुत बार इन दोनों के बीच में, मतलब सीएम और लेफ्टिनेंट गवर्नर के बीच में जो मुद्दा चल रहा है, जो बहस चल रही है, इसको सुलझाने की कोशिश की है, लेकिन कभी भी इसको सफलता नहीं मिली है, ठीक है। तो इस बार क्या करिए, सुप्रीम कोर्ट जो है वो एक नए सिरे से जाँच कर रही है इस पूरे मुद्दे को लेकर, ठीक है। अब फ्रेश मतलब होता है नए सिरे से पूरा जाँच कर रही है, ठीक है। Meanwhile the relation between the chief minister and lieutenant governor are sliding further. और इसी के बीच में दोस्तों जो सीएम केजरीवाल जी हैं और लेफ्टिनेंट गवर्नर सक्सेना जी हैं, इनके बीच के जो रिश्ते हैं, इनके बीच का जो रिलेशन है वो और ज़्यादा ख़राब होता जा रहा है। The lieutenant governor sought a meeting with the chief minister <clears throat> sorry but then refuse to give him time. दोस्तों कुछ दिन पहले लेफ्टिनेंट गवर्नर ने सीएम केजरीवाल से मीटिंग करने की इच्छा जताई थी, लेकिन बाद में उन्होंने ये कह के मना कर दिया कि अभी मेरे पास टाइम नहीं है, आप जाइए बाद में करेंगे मीटिंग, ठीक है। मतलब ये रवैया देखने को मिल रहा है, इतने टॉप अधिकारियों के द्वारा इस तरह का रवैया देखने को मिल रहा है, ठीक है। Till October the lieutenant governor and the chief minister used to have weekly meetings. दोस्तों पिछले अक्टूबर तक लेफ्टिनेंट गवर्नर सक्सेना जी के बीच में और चीफ मिनिस्टर केजरीवाल जी के बीच में हर हफ्ते कोई मीटिंग हुआ करती थी, क्योंकि दोस्तों किसी भी ऑर्डर को अगर दिल्ली में पास करना है, किसी भी बिल को अगर सीएम को पास करना है, तो उनको जाके पहले गवर्नर से परमिशन लेनी पड़ती है। तो हर हफ्ते ये दोनों आपस में मीटिंग करते थे, हर हफ्ते ये अपनी गवर्नमेंट को, अपने शासन को डिस्कस करते थे और ये ज़रूरी भी है वहाँ की गवर्नेंस के लिए। The Supreme Court calls for statesmanship and wisdom by actors have not resolve the stalemate. अब दोस्तों सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि दोनों ही राजनेताओं के द्वारा, <clears throat> यहाँ पे एक्टर्स कौन है, दोनों ही जो राजनेता हैं, दोनों ही जो पोस्ट हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर की और चीफ मिनिस्टर की, दोनों की द्वारा जो अपनी बुद्धिमत्ता से चीज़ें करवाई जा रही है, उससे वहाँ की stalemate वाली, उससे वहाँ की डॉर्मेंट जो स्थिति बनी हुई है जहाँ कोई प्रोग्रेस नहीं हो रहा है, वो उसमें कोई सुधार नहीं आ रहा है, ठीक है। Which is seriously impacting governance in the national capital. और इस पूरे ही चीज़ों से वहाँ की जो शासन है, वहाँ की जो गवर्नेंस है, वो सीरियसली इम्पैक्ट हो रही है। मतलब लोगों पे अल्टीमेटली क्या होगा, वहाँ पे कोई भी बिल पास नहीं होगा, कोई भी मुद्दा किसी भी तरह का प्रोग्रेस करना चाहेंगे तो दोनों एक दूसरे से आनाकानी करेंगे। तो अल्टीमेटली वहाँ हो क्या रहा है कि वहाँ की सरकार जो है वो इफेक्ट हो रही है। The heightened political competition between the AAP and the BJP has worsened the situation. और दोस्तों जो लगातार एक पॉलिटिकल राइवली राइवलरी जो है वो बढ़ती जा रही है, लगातार पॉलिटिकल टेंशन जो है वो आम आदमी पार्टी और भारतीय जनता पार्टी के बीच में बढ़ती जा रही है, उससे सिचुएशन जो है वो और ज़्यादा ख़राब होती जा रही है। But the root of all is the legal ambiguity that needs to be dispelled. लेकिन दोस्तों इन सभी की जड़ें जो हैं वो हैं लीगल एम्बिग्विटी, जो एक मतलब अनक्लियरनेस है कानूनी अधिकारों को लेके कि ये अधिकार जो हैं लेफ्टिनेंट गवर्नर के हैं और ये पर्टिकुलर अधिकार जो हैं वो चीफ मिनिस्टर के हैं। सुप्रीम कोर्ट को जल्द से जल्द इनके अधिकारों को और ज़्यादा क्लियर करना चाहिए ताकि कोई भी एम्बिग्विटी, कोई भी अनक्लियरनेस ना हो इनके बीच में, ठीक है। और जो भी ज़रूरी चीज़ें हैं उन सभी को तुरंत ही इम्प्लीमेंट करना चाहिए। तो आशा करता हूँ दोस्तों आपको आज का editorial समझ आया होगा और इससे आपकी पॉलिटिकल नॉलेज होगी हल्की फुल्की भी बढ़ी होगी। तो thank you.